नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं, यदि आप Online PF क्लेम किए हैं और आपका यहाँ पे क्लेम अंडर प्रोग्रेस देखने के लिए मिल रहा है, तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि आपका जो क्लेम अंडर प्रोग्रेस में है ये कितने दिनों के बाद सेटल्ड होगा। जी हाँ दोस्तों, यानी कि अंडर प्रोग्रेस में है तो कितने दिनों तक के बाद में यहाँ पे Claim Settled होता है, कितना दिन लगता है और कितना दिन नहीं लगता है, ये सब पूरा इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा जरूर देखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि PF से रिलेटेड ही वीडियोस इस चैनल पे आपको देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको एक कंप्लीट जानकारी देते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, यदि आप Online PF क्लेम किए हैं और आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का अंडर प्रोग्रेस देखने के लिए मिल रहा है, तो अब यहाँ पे हम बात करेंगे कितने दिनों के बाद हमारे यहाँ पे Claim Settled होता है। तो इसका यहाँ पे मैं आपको साफ साफ बता दूँ कि इसका कुछ फिक्स डेट नहीं है कि आज आप अप्लाई किए हैं तो तीन दिन चार दिन के बाद आपका Claim Settled हो जाएगा। ये कुछ फिक्स डेट नहीं है। फिक्स डेट तभी रहेगा दोस्तों तब जब आप अपना PF क्लेम करने के टाइम में आपका वहाँ पे पारा सेलेक्ट करना पड़ता है, यानी कि वहाँ पे आपको कौन सा मतलब पारा के थ्रू से आप अपना फॉर्म को अप्लाई किए हैं। वहाँ पे दोस्तों आपका आता है आउट ऑफ पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन और एक इलनेस का। ये है जो दोस्तों आप दो जो मैं नाम बोला हूँ आउट ऑफ पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन का, ये जब आप सेलेक्ट करके आप अपना PF क्लेम कीजिएगा तो आपका तीन से चार दिन में सेटल्ड हो जाएगा। इसका फिक्स है, मतलब 72 आवर्स के अंदर में, तीन दिन का अंदर में आपका जो क्लेम है ये सेटल्ड हो जाएगा। यदि आप फर्स्ट टाइम PF विड्रॉवल कर रहे हैं तो देन आप दो से तीन बार ऑलरेडी कर चुके हैं, उसके बाद आप फिर से उसको आप सेलेक्ट करके और अप्लाई कीजिएगा तो आपको वहाँ पे फिक्स डेट नहीं मिलेगा। आपको मतलब चार दिन, पाँच दिन, दस दिन, यहाँ तक कि आपको पंद्रह से बीस दिन भी लग सकता है आपका यहाँ पे Claim Settled होने में। आपको मैं साफ साफ बता देता हूँ, आपको कहीं भी ज़्यादा टेंशन नहीं लेने का है दोस्तों, ठीक है ना। यहाँ पे आपको यदि आप आज अप्लाई किए हैं तो आपको मैक्सिमम एक से दो सप्ताह तक वेट करना पड़ेगा। साथ ही साथ यदि आप सैटरडे संडे को करते हैं तो आपका यहाँ पे पेंडिंग में रह जाएगा, उसकी वजह से आपका जो फॉर्म है वो पीछे रह जाता है, जो भी आगे किया रहता है वो सबका यहाँ पे सेटल्ड किया जाता है। मतलब यहाँ पे एक तरह से नंबर वाइज नंबर यहाँ पे लगा रहता है। आप एक नहीं है, बहुत सारे ऐसा है जो कि Online PF क्लेम किए हैं, मतलब जो भी मतलब फॉर्म अप्लाई किए हैं तो उसको भी देखना पड़ता है EPFO की जो टीम है, तो एक एक करके यहाँ पे सेटल करते जाता है। तो हमें यहाँ पे पता नहीं है कि हमारा से पहले और कितने कोई मतलब अप्लाई किए हैं, हमारा कितना नंबर में है, तो इसके ज़रिए से हम सबको पता हो जाता है। लेकिन ऐसा कुछ भी यहाँ पे रूल्स नहीं है, तो फिर कुछ भी ऐसा हम सबको स्टेप्स नहीं दिखाया जाता, ओनली अप्लाई करते हैं बस हमारा अंडर प्रोग्रेस में दिखाता है। यहाँ पे ये नहीं लिखता है कि इतने दिनों के बाद आपका सेटल्ड हो जाएगा, कुछ डेट कुछ टाइम यहाँ पे नहीं लिखता है। आपको आपको यहाँ पे लाइव में देखने के लिए भी मिल रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं ओनली यहाँ पे अंडर प्रोग्रेस यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। देन कुछ दिनों के बाद जब हमारा Claim Settled होता है तो यहाँ पे Claim Settled यहाँ पे लिखता है। तो दोस्तों आई होप कि आप पूरी तरह से समझ गए होंगे, यहाँ पे कोई भी कंफ्यूजन नहीं है।
आप जब Online PF क्लेम करते हैं तो आपका जो डेट इसका कुछ फिक्स नहीं है, आपका एक से दो तीन दिन में भी हो सकता है। देन यहाँ पे आपको पंद्रह से बीस दिन तक भी यहाँ पे लग सकता है। आपको कोई बोलता है कि दो सप्ताह में आ जाएगा, ऐसा कुछ फिक्स डेट नहीं है दोस्तों, ठीक है ना। आप फॉर्म बराबर से अप्लाई करेंगे, जो पारा होता है वो पारा बराबर से सेलेक्ट करेंगे, देन आपका पूरा डिटेल्स सब कुछ सही रहेगा और फर्स्ट टाइम विड्रॉवल करेंगे तो मैं आपको बता दूं कि आपका तीन से चार दिन में सेटल्ड हो जाएगा। देन आपका ये सब दो से तीन बार ऑलरेडी किए हैं और फिर से कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को हम यहाँ पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं न्यू एक अपडेट के साथ में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।